डोस्तो आज मैं आपको बताऊंगे कि Pine Trees कैसे paint करते हैं Pine tree मेरा personal favorite tree है Pine tree बहुत सारे brushes से लगजया करते हैं आज मैं आपको बताऊंगे कि Fan brush सेidian pine tree कैसे paint कर सकते हैं usually pine trees को है अगर आपने देखा हो तो बहुत ही dark होता है वह तो इस ट्री की शुरुवात हम करेंगे ब्लाक कलर से ट्रीज हमेशा लेयर में पेंट किया जाते हैं जो सबसे डाक लेयर होता है वो सबसे नीचे आता है और इस ब्रश में आपको ये ध्यान रखना है कि पेंट अच्छी खासी मात्रा में होना चाहिए पेंट थोड़ा सा वेस्ट भी होता है इसमें लेकिन अगर आपके ब्रिसल्स अच्छी तरीके से पेंट को नहीं पकड़ेंगे तो फिर ये ब्रश जो है वो आश्ट्रे इधर उधर गूंता है जिसकी वज़ा से आपका जो पाइंट ट्री है वो बहुत सुंदर नहीं आएगा केड़ा मेरा आता है तो चलगे शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं एक पाइंट ट्री यहां पर पेंट करूंगे मैंने बहुत सारे पेंट को ब्रिसल्स में ले लिये और यह मैंने एक बेसिक सा स्टेम उसका पेंट कर दिया है आप दोस्तों देखिए ब्रश के कॉर्नर से थोड़ा सा उपर से आप देखिए इस तरह से आप पेंट करें और धीरे-धीरे आप नीचे तक आएं यह जो है यह इस पाइंट्री का पहला लेर है आप देख सकते हैं कि यह पाइंट्री ऐसे भी बहुत सुंदर लगता है पाइंट्री हमेशा जुंड में होते हैं कभी एक अकेला पाइंट्री नहीं होता है वैसे भी एक अकेला हमेशा बोर होता है तो उसके साथ एक दोस्तों होना ही चाहिए पानी जाता नहीं होना चाहिए नहीं तो पानी आपकी पेंटिंग को जो डिजाय टेक्शर है आपको वो नहीं आने देता है तो यह बात हमेशा ध्यान रखें एक्रेलिक पेंट में कि पानी कम से कम हो चलिए दोस्तों दो दो इनफ लग रहा है अब जो टाकेस लेर है वो तो हमने बना दिया अब इसके पात जो कलर हम डालेंगे वो है साप ग्रीन कलर ग्रीन कलर का ही जो डार्केस्ट फॉर्म है वो है एवर ग्रीन ट्रीज के लिए मुझे यह साप ग्रीन कलर बहुत पसंद है अब सेम उसी तरह से जिस तरह से ब्लैक में आपने ब्रिसल्स को अच्छी तरीके से लोड किया था पेंट से देखें कितना पेंट मैंने ब्रिसल्स में लोड किया है और ब्रश के कॉर्णर से उपर क्योंकि छोटा होता है तो ब्रश के कॉर्णर से शुरू करें ब्लैक को पूरी तरीके से ना ढखें उसके उपर एक लेयर सा बना है करें कि अधी ब्रिस्स की अंधा बनाए तो एक बाल में इतनी अच्छी तरीके से लोड करें कि वह एक पाइंटी आपके एक इसमें कब हो जाए एक स्ट्रोक में ही पेंटिंग करने की कोशिश करें और कुछ मॉडिफिकेशन्स आपको अकॉर्डिंग टू यॉर चॉइस करने पड़े तो कर दीजिए पेंट करने बात तो दोस्तों आपने देखा यह कितना इजिली पेंट हो गया अब क्या है कि यह एक क्लियर डे है तो पाइंट्री और यह बहुत ही नजदीक से दिख रहा है पाइंट्री बैक्राउंड में नहीं है यह फोर ग्राउंड में है तो मैं थोड़ा सा लेमन येलो लेकरके अब थोड़ा सा लेमन येलो और सब्ग्रीन को मिक्स करके और मैं इसको जऱा सा हाइलाइट करेंगे बहुत थोड़ा थोड़ा से लगा है ज्यादा लगाने की ज़रती है बस जऱा सा हाइलाइट करना है ताकि और प्रिशिसन से दिखाई देए सब मत धके सारा ब्लैक कलर और ग्रीन कलर ना धके हलका हलका सा पानी नहीं होना चाहिए पानी होगा तो फिर आपको जो टेक्शर चाहिए वो नहीं आएगा बस हलका हलका सा यहां वहां लगा दें देखिए कितना सुंदर आ गया सुंदरा पे नीला नीला इन ट्रीज की यही खाशते थे कि ना कुछ गलत है और ना कुछ सही है सब सही है और सब ठीक है सब के अलग-अलग स्ट्रोक्स होते हैं अब जो मैं लगाने वाली हूं यह मैंने मिक्स करके लगाया था ग्रीन और यलो को अब मैं प्योर यलो का लेर लगाऊंगी बहुत ही हलका से लगाऊंगी जाद लगाने की जरूरत नहीं है ताकि यह अच्छी तरीके से हाइलाइट हो जाए ट्रीज हमेशा लेर में पेंट होते हैं ट्रीज कभी भी एक बार में पेंट नहीं होता है आप जितना जादा लेर डालेंगे आपको ट्री उतना ही खुबसूरत दिखेगा आपको करना केवल यही है कि आपका एक लेर दूसरे लेर से अलग दिखना चाहिए कभी भी आपके एक लेर ने दूसरे लेर को पूरी तरीके से ढखना नहीं चाहिए अब हम इसका स्टेम बनाएंगे विद यूज ओफ सिंपल लाइनर ब्रश स्टेम बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा बर्न टंबर और वाइट इसको मिक्स कर लिया है अब यह जो लेर है यह हमें कहीं कहीं दिखाना है क्योंकि यह हमारा पाइंट्री इतना ज्यादा घना है कि यह लीव से ढख चुका है अजय हमारा आ है